Bollywood की मशहूर अभिनेत्री कंगना रनौत और आलिया भट्ट को अदा शर्मा ने पछाड़ दिया है। जी हाँ, आपको बता दें, अदा शर्मा की मूवी the Kerala story ने आलिया भट्ट की मूवी और कंगना रनौत को जोरदार टक्कर दिया और ये टक्कर में आलिया भट्ट और कंगना रनौत को सोशल मीडिया पर ट्रोल भी किया जा रहा है। आपको बता दें कि the Kerala story को भारत में ही नहीं बल्कि विदेशों से भी खूब प्यार मिल रहा है और ये स्टोरी में लीड रोल में नजर आ रही अदा शर्मा ने आलिया भट्ट और कंगना रनौत को जोरदार टक्कर दिया है। पूरी खबर विस्तार से बताते हैं आपको। अदा शर्मा ने बॉक्स ऑफिस पर आलिया भट्ट, कंगना रनौत को पछाड़ा क्योंकि the Kerala story सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली महिला केंद्रित हिंदी फिल्म बन गई है। The Kerala story ने अपनी कहानी में असत्यापित दावों के साथ भले ही एक बड़ा विवाद खड़ा कर दिया हो, लेकिन इसने दर्शकों को सिनेमाघरों में आने से नहीं रोका। सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित फिल्म ने 100 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर लिया है और अब बॉक्स ऑफिस पर 150 करोड़ रुपए के बेंच मार्क को पार कर रही है। इससे ज़्यादा और क्या, the Kerala story अब भारत में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली महिला केंद्रित हिंदी फिल्म बन गई है। अदा शर्मा की मुख्य भूमिका वाले इस फिल्म ने आलिया भट्ट, कंगना रनौत और विद्या बालन सहित अन्य के रिकॉर्ड को पार कर लिया है। पिछले साल रिलीज हुई गंगूबाई काठियावाड़ी को अब तक से सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली महिला केंद्रित फिल्म होने का दर्जा भी हासिल था, लेकिन the Kerala story ने केवल 10 दिनों में संजय लीला भंसाली के निर्देशन की जगह ले ली है। सूची में अगला था आलिया भट्ट की राजवी, जिसने अपने जीवन काल में 124 करोड़ रुपए की कमाई की। इसके बाद कंगना रनौत की मणिकर्णिका the queen of Jhansi की ने 92.10 करोड़ रुपए की कमाई की थी। अब जो देखा जा रहा है, the Kerala story अब करीब 200 करोड़ रुपए ने अपने लाइफ टाइम बिजनेस को ख़त्म करती दिख रही है और चार्ट पर उस आंकड़े के साथ फिल्म डबल सेंचुरी बनाने वाली पहली फिल्म के रूप में बॉक्स ऑफिस पर इतिहास रच देगी। कई चार्टर्स में सबसे अधिक कमाई करने वाली महिला केंद्रित फिल्मों की सूची में तन्नू वेड्स मन्नू रिटर्न्स और स्त्री शामिल है, लेकिन यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि इन दोनों फिल्मों में बड़ी पुरुष प्रधान भूमिका थी, जिसमें कथा में उनके पात्रों को सम्मान महत्व दिया गया था। The Kerala story के बढ़ते प्रदर्शन पर आपके विचार क्या कहते हैं, आप कमेंट बॉक्स सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। धन्यवाद।